Good morning all of you. BCom part first, subject business administration, व्यवसाय प्रशासन, पेपर फर्स्ट, बिजनेस लॉ। छात्रों, अपन अध्ययन कर रहे थे स्वतंत्र सहमति। स्वतंत्र सहमति में अपन ने फर्स्ट पॉइंट अध्ययन किया था उत्पीड़न, सेकंड किया था अनुचित प्रभाव, उत्पीड़न एवं अनुचित प्रभाव में अंतर, उसके बाद अपन ने थर्ड किया था कपट। आज अपन अध्ययन करेंगे फोर्थ पॉइंट, मिथ्या वर्णन या मिथ्या कथन। मिथ्या वर्णन को मिथ्या कथन या मिथ्या निरूपण भी कहते हैं। सामान्य अर्थों में अज्ञानवश कही गई झूठी बात को मिथ्या वर्णन माना जाता है। भारतीय अनुबंध अधिनियम की धारा 18 के अनुसार मिथ्या वर्णन में निम्नलिखित बातें सम्मिलित होती है। नंबर वन, जब कोई व्यक्ति निश्चयात्मक रूप से किसी तथ्य को सत्य बताता है, यद्यपि वह असत्य है, किंतु जिसकी सत्यता के बारे में उस व्यक्ति को विश्वास है। नंबर टू, जब कोई व्यक्ति अपना कर्तव्य भंग करके दूसरे पक्षकार को भ्रम में डालकर उसे हानि पहुंचाता है और स्वयं लाभ प्राप्त करता है, जबकि उसका उद्देश्य दूसरे पक्षकार को धोखा देना नहीं होता है। तीसरा, जब ठहराव किसी एक पक्षकार को ठहराव की विषय वस्तु के बारे में गलती करने के लिए प्रेरित करता हो, चाहे वह किसी ही, चाहे वह कितनी ही अज्ञानतावश के साथ ही क्यों न किया जाए। इस प्रकार इन तीन पॉइंट्स के आधार पर स्पष्ट है कि मिथ्या वर्णन में एक पक्षकार दूसरे पक्षकार को अज्ञानवश धोखा देता है। इसमें पक्षकार को धोखा देने का अभिप्राय नहीं होता है, किंतु अज्ञानवश तथ्यों को छिपा दिया जाता है अथवा भ्रामक रूप से प्रकट किया जाता है अथवा पक्षकार अपना कर्तव्य भंग करता है अथवा दूसरे पक्षकार अज्ञानवश गलती करने के लिए प्रेरित कर किया जाता है। मिथ्या वर्णन के आधार निम्नलिखित मिथ्या वर्णन निम्नलिखित आधारों में से किसी भी आधार पर हो सकता है। नंबर वन, तथ्यों का निश्चयात्मक कथन। जब कोई व्यक्ति निश्चयात्मक रूप से किसी बात को सत्य बताता है, जबकि यह बात सत्य नहीं है, किंतु ऐसा कहने वाले को उसकी सत्यता पर पूरा पूरा विश्वास है तो यह तथ्यों के निश्चयात्मक कथन के आधार पर मिथ्या वर्णन कहलाता है। धारा 18 उपधारा एक। किंतु इस संबंध में यह बात ध्यान में रखने योग्य है कि यदि अनुबंध में, अनुबंध के दूसरे पक्षकार के पास सामान्य प्रयासों से सत्य का पता लगाने के लिए ऐसे आवश्यक साधन उपलब्ध थे जिनका कोई भी विवेकशील व्यक्ति समान परिस्थितियों में प्रयोग करता हो, करता तो ऐसे पक्षकार को मिथ्यावर्णन के आधार पर अनुबंध को निरस्त करने का अधिकार नहीं होगा। सेकंड, कर्तव्य भंग। जब कोई पक्षकार बिना किसी धोखा देने के उद्देश्य से अपने कर्तव्य का पालन नहीं करता है, जिसके परिणाम स्वरूप उसे स्वयं को कुछ लाभ होता है तथा दूसरे पक्षकार को कुछ हानि होती है तो इसे कर्तव्य भंग द्वारा मिथ्या वर्णन कहते हैं। धारा अठारह उपधारा दो। थर्ड, अज्ञानवश मिथ्या वर्णन के कारण गलती के लिए प्रेरित करना। जब कोई पक्षकार अज्ञानवश मिथ्या वर्णन के कारण दूसरे पक्षकार को किसी तथ्य संबंधी गलती करने के लिए प्रेरित करता है तो यह मिथ्या वर्णन कहलाता है। अर्थात अपन दूसरे शब्दों में यह भी कह सकते हैं, जहाँ किसी एक पक्षकार को अज्ञानवश मिथ्या वर्णन के कारण दूसरे पक्षकार ने कोई गलती कर दी हो तो वह ठहराव मिथ्या वर्णन के आधार पर ही हुआ माना जाता है। इस प्रकार ये तीन बातें हैं जिनके आधार पर अपन ये कह सकते हैं कि मिथ्या वर्णन निम्नलिखित आधारों में से किसी एक आधार पर भी हो सकता है। मिथ्या वर्णन के आवश्यक तत्व, कोई भी कथन या प्रस्तुतिकरण तब मिथ्या वर्णन या मिथ्या कथन कहा जाता है जबकि उसमें निम्नांकित तत्व पाए जाते हैं। नंबर वन, वह कथन मिथ्या हो या मिथ्या हो चुका हो, किंतु कथन करने वाला व्यक्ति उसे सत्य मानता हो। नंबर टू, वह कथन किसी भी पक्षकार को धोखा देने के उद्देश्य से नहीं कहा गया हो। नंबर थ्री, वह कथन अनुबंध के किसी महत्वपूर्ण तथ्य से संबंधित हो। नंबर चार, मिथ्या वर्णन में निम्नांकित में से किसी भी प्रकार से किया जा सकता है।
जो कि अपन ने पहले तीन बातों का अध्ययन किया, तथ्यों के निश्चयात्मक कथन द्वारा, कर्तव्य भंग द्वारा, दूसरे पक्षकार को गलती करने हेतु प्रेरित करने वाला मिथ्या कथन अज्ञानवश कह देने के द्वारा। मिथ्या वर्णन के आवश्यक तत्वों में पांचवा पॉइंट है, मिथ्या वर्णन अधूरे सत्य कहने से भी हो सकता है। छठा, मौन रहना भी निम्नांकित दशाओं में मिथ्या वर्णन के समान ही हो जाता है। फर्स्ट, जब मौन रहना सकारात्मक प्रस्तुतिकरण को विकृत कर देता है। सेकंड, जब अनुबंध पूर्ण सद्विश्वास पर आधारित होता है। थर्ड, जब अनुबंध के पक्षकारों के बीच विश्वासित संबंध होता है। मुख्य सेवन पॉइंट, मिथ्या वर्णन अनुबंध करने से पूर्व किया गया हो। एट्थ पॉइंट, मिथ्या वर्णन ने दूसरे पक्षकार को अनुबंध करने के लिए प्रेरित किया हो। नौवां पॉइंट है, दूसरे पक्षकार ने मिथ्या वर्णन से प्रेरित होकर अनुबंध किया हो। दसवां पॉइंट है, मिथ्या वर्णन प्रत्यक्ष रूप से दूसरे पक्षकार के समक्ष किया जाना अनिवार्य नहीं है। यह किसी अन्य व्यक्ति के समक्ष इस हेतु किया जा सकता है कि वह व्यक्ति दूसरे पक्षकार को इस कथन की जानकारी दे दे। तो ये दस बातें हुई पॉइंट बेस पे, जो ये स्पष्ट करती है कि मिथ्या वर्णन के लिए ये बातें होना आवश्यक है। अब आगे अपन इसमें मिथ्या वर्णन में अध्ययन करते हैं मिथ्या वर्णन के प्रभाव। मिथ्या वर्णन का निम्नलिखित में से कोई भी प्रभाव हो सकता है। नंबर वन, व्यर्थनीय अनुबंध। मिथ्या वर्णन के आधार पर किया गया अनुबंध पीड़ित पक्षकार की इच्छा पर व्यर्थनीय होता है। पीड़ित पक्षकार चाहे तो अनुबंध का पालन करने के लिए दूसरे पक्षकार को बाध्य कर सकता है, किंतु निम्नलिखित परिस्थितियों में अनुबंध को निरस्त करने का अधिकार समाप्त हो जाता है। नंबर वन, जब साधारण प्रयासों से ही सत्यता का पता लगाया जा सकता हो। सेकंड, जब सहमति पर मिथ्या वर्णन का प्रभाव नहीं हो रहा हो। थर्ड, जब पक्षकारों को सत्यता का ज्ञान हो। फोर्थ, मिथ्या वर्णन की जानकारी के बाद अनुबंध की पुष्टि की गई हो। फिफ्थ, जब पीड़ित पक्षकार अनुबंध में मिथ्या वर्णन करने की जानकारी मिल जाने के बाद भी निरस्त नहीं करता है, बल्कि उस अनुबंध से कुछ लाभ उठाता है। सिक्स, जब मिथ्या वर्णन के आधार पर स्वीकृति देने वाला पक्षकार को पुनः पूर्व स्थिति में नहीं पहुंचाया जा सकता हो। तो ये छह पॉइंट हैं जिसके आधार पर अपन ये कह सकते हैं कि इन परिस्थितियों में अनुबंध को निरस्त करने का अधिकार समाप्त हो जाता है।
मिथ्या वर्णन के प्रभाव में पहला हुआ व्यर्थनीय अनुबंध, दूसरा प्रत्यास्थापना। मिथ्या वर्णन से पीड़ित पक्षकार को दूसरे पक्षकार से प्रत्यास्थापना की मांग करने का अधिकार भी होता है, अर्थात उसने अनुबंध के अंतर्गत कोई धनराशि या संपत्ति दी है तो उसे पुनः प्राप्त कर सकता है। तीसरा, क्षतिपूर्ति का अधिकार। सामान्यतः मिथ्या वर्णन से पीड़ित पक्षकार को दूसरे पक्षकार से क्षतिपूर्ति प्राप्त करने का अधिकार नहीं होता है, किंतु निम्नलिखित परिस्थितियों में पीड़ित पक्षकार क्षतिपूर्ति की मांग कर सकता है। फर्स्ट, शर्त एवं आश्वासन के खंडन होने पर। जब मिथ्या वर्णन अनुबंध की किसी भी मुख्य शर्त या आश्वासन के संबंध में हो तो उस स्थिति में पीड़ित पक्षकार को क्षतिपूर्ति की मांग करने का अधिकार होता है। उदाहरण के लिए, मक्खन खरीदते समय यह एक मुख्य शर्त होती है कि मक्खन खाने योग्य होगा। सेकंड, प्रविवरण। यदि किसी कंपनी के प्रविवरण में किसी प्रकार का मिथ्या वर्णन पाया जाता है तो कंपनी के सदस्य कंपनी के उत्तरदायी व्यक्तियों को क्षतिपूर्ति देने के लिए बाध्य कर सकते हैं। सिद्ध करने का भार। जो पक्षकार मिथ्या वर्णन के आधार पर अनुबंध को निरस्त करना चाहता है, उस पर ही यह दायित्व रहता है कि वह यह सिद्ध करे कि उसके साथ मिथ्या वर्णन करके ही उसकी सहमति प्राप्त की गई है। तो भाई मिथ्या वर्णन के संबंध में अपन ने महत्वपूर्ण बातों का अध्ययन किया। अब आगे एक छोटा सा इसी में अपन शामिल कर लेते हैं, कपट और मिथ्या वर्णन में अंतर। ये भी परीक्षा में कई बार दस नंबर के रूप में पूछ लिया जाता है। कपट एवं मिथ्या वर्णन दोनों में ही किसी तथ्य का मिथ्या कथन या भ्रामक प्रस्तुतिकरण होता है, फिर भी इन दोनों में अंतर है। भारत के उच्चतम न्यायालय ने एक मामले के निर्णय में लिखा है कि इन दोनों में प्रमुख अंतर यह है कि कपट की दशा में जो व्यक्ति किसी तथ्य को बताता है वह स्वयं उसके सत्य होने का विश्वास नहीं करता है, जबकि मिथ्यावर्णन की दशा में तथ्य को प्रकट करने वाला व्यक्ति उसकी सत्यता में विश्वास करता है। इन दोनों में विद्यमान अंतर आगे अपन स्पष्ट कर सकते हैं। इसमें तीन कॉलम होते हैं, फर्स्ट कॉलम अंतर का आधार, सेकंड कॉलम कपट और थर्ड कॉलम मिथ्या वर्णन। अंतर के आधार में पहला अपन लेते हैं प्रकृति। कपट में जानबूझकर दूसरे व्यक्ति को धोखा देने के लिए तथ्यों को तोड़ मरोड़ कर रखा जाता है, जबकि मिथ्या वर्णन में किसी बात को जैसा कोई व्यक्ति समझता है वैसा ही दूसरों के सामने रख देता है, जबकि वह बात असत्य होती है। सेकंड, उद्देश्य। कपट दूसरे पक्षकार को धोखा देने के उद्देश्य से किया जाता है। मिथ्या वर्णन का उद्देश्य दूसरे पक्षकार को धोखा देना नहीं होता है। तीसरा अंतर का आधार सत्यता का ज्ञान। कपट में कपट करने वाले व्यक्ति को सत्यता का ज्ञान होता है। मिथ्या वर्णन में दोषी पक्षकार को सत्यता की जानकारी नहीं होती है। चौथा, जांच के साधन। मौन द्वारा कपट की स्थिति को छोड़कर अन्य किसी प्रकार के कपट की दशा में दोषी पक्षकार पीड़ित पक्षकार को यह नहीं कह सकता है कि उसके पास सत्यता की जांच के साधन उपलब्ध थे। मिथ्यावर्णन की दशा में दोषी पक्षकार यह कहकर दोषमुक्त हो सकता है कि पीड़ित पक्षकार के पास सत्यता की जांच के साधन उपलब्ध थे। पांचवा अंतर का आधार सूचना का दायित्व। कपट की दशा में पीड़ित पक्षकार अनुबंध निरस्त करने की सूचना देने के लिए उत्तरदायी नहीं होता है। मिथ्यावर्णन की दशा में सत्यता का ज्ञात होते ही पीड़ित पक्षकार दोषी पक्षकार को मिथ्यावर्णन की सूचना देने के लिए उत्तरदायी है। छठा अंतर का आधार क्षतिपूर्ति का अधिकार। पीड़ित पक्षकार अनुबंध को व्यर्थनीय समझने का अधिकार तो रखता ही है, किंतु क्षतिपूर्ति के लिए वाद भी प्रस्तुत कर सकता है कपट की दशा में। मिथ्यावर्णन की दशा में पीड़ित पक्षकार सामान्यतः क्षतिपूर्ति की मांग नहीं कर सकता है। अब आगे एक छोटा सा हेडिंग और अपन इसमें अध्ययन करते हैं। कपट एवं मिथ्यावर्णन में समानताएं। कपट एवं मिथ्यावर्णन में दो बातें समान रूप से पाई जाती हैं। नंबर वन, दोनों ही किसी भी एक पक्षकार के मिथ्यावर्णन के परिणाम स्वरूप होते हैं। सेकंड, दोनों ही के परिणाम स्वरूप अनुबंध पीड़ित पक्षकार की इच्छा पर व्यर्थनीय होता है। तो ये अपना स्वतंत्र सहमति का चौथा पॉइंट कंप्लीट हुआ। धन्यवाद।